दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप Realme C31 जिसका आर एम एक्स वर्जन पैंतीस जीरो एक है, जिसको आप रीसेट करने जाते हैं, उसका लॉक तोड़ने जाते हैं तो रिकवरी मेनू ही खुलता नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप Realme C31 का pattern lock, pin lock, password lock कैसे तोड़ सकते हैं मात्र ईमेल आईडी से, ठीक है। और साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि लॉक तोड़ने के बाद जो ईमेल आईडी वाला लॉक लग जाता है, लॉक तोड़ने के बाद फिर से जो लॉक मांगता है उसको कैसे चुटकियों में अनलॉक करेंगे, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, क्योंकि रिकवरी मेन्यू का ऑप्शन इसमें आ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे करना है आज की इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले आपको एक फ़ोन लेना है, उसके गूगल क्रोम में चले जाना है, ठीक है। आपको लिखना है फाइंड माई डिवाइस, ठीक है। फाइंड माई डिवाइस या तो एप्लीकेशन लोड कर लें या तो डायरेक्टली चले जाएं। तो फाइनली आपका ये फाइंड माई डिवाइस ऑटोमेटिकली खुल जाता है। तो सबसे पहले आप काम करें कि आप अपने प्ले स्टोर में चले जाएं और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे फाइंड माई डिवाइस सर्च करना है। फाइंड माई डिवाइस सर्च करने के बाद यहाँ पर देखिए गूगल का एक ऑप्शन है, Google find my device app से इसको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे sign in as a guest इस पर क्लिक कर देना है। अब जो ये आपका फ़ोन लॉक है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो ये फ़ोन लॉक है आपका दूसरा वाला, उसकी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। आप समझ गए ना कि जो फ़ोन आपका लॉक है, जिसमें लॉक लगा, उसकी ईमेल आईडी आपको पता होनी चाहिए, ईमेल आईडी और पासवर्ड। तो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे डाल दिया है, ठीक है। सिंपली यहाँ से आप पुराना वाला जो भी जिसमें लॉक लगा उसकी ईमेल आईडी का पासवर्ड भी आप एंटर कर दीजिए। ये पासवर्ड और ये ईमेल आईडी को जब आप साइन इन देख कर अगर करना चाहेंगे तो ये तब तक ये ईमेल आईडी डिलीट हो चुकी होगी। अब ये ईमेल आईडी कई सारे फ़ोन में लॉगिन मैंने कर रखी है, तो यहाँ पे फ़ोन दूसरा दिखा रहा है, लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए Realme C31 और यहाँ पे मैं फ़ोन सेलेक्ट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर अब देखिए Realme C31 और वाईफाई से मैंने जो कनेक्ट कर रखा है, बैटरी कितनी है मैं आपको एकदम डिटेल में समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए बैट चंदीप बी, चंदीप भारती, तो मैंने इस वाईफाई से मैंने कनेक्ट कर रखा है और बैटरी है 54%। अभी मैं आपको दिखाता हूँ एकदम डिटेल में ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना रह जाए। मैं इस फ़ोन को देखिए बैटरी आप देख लीजिए 54%, इसमें भी 54%। मैं आपको दोनों को एक साथ दिखाता हूँ, देख लीजिए, आपको डिटेल में समझा रहा हूँ। देखिए 54% जिस भी वाईफाई से कनेक्टेड वो दिखा रहा है। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर देखिए ये फ़ोन लॉक्ड है, पता तो है नहीं आपको, तो इरेज डिवाइस पे क्लिक कर देना है। इरेज डिवाइस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक बार फिर से आपसे ईमेल आईडी और पासवर्ड मांगेगा, ताकि श्योर हो जाए कि जो फ़ोन फ़ोन आप लॉक तोड़ रहे हैं वही है। तो हम ईमेल आईडी को एंटर कर देंगे और पासवर्ड को भी एंटर कर देंगे। जैसे ही हम ईमेल आईडी और पासवर्ड को एंटर करके आगे बढ़ेंगे तो ये पूछेगा इरेज तो जब आप इरेज बटन पे क्लिक करेंगे तो ये जो फ़ोन आपका लॉक है वो उसका लॉक टूट जाएगा। लेकिन इसमें दो केसेस हैं। आपका फ़ोन का नेट ऑन होना चाहिए, ठीक है, आपके फ़ोन का नेट ऑन होना चाहिए या फिर आपके फ़ोन की वाईफाई से कोई फ़ोन कनेक्ट होना चाहिए। जब तक ये फ़ोन आपका वाईफाई से कनेक्ट नहीं होगा तब तक आपका फ़ोन रीसेट नहीं होगा। इरेज डिवाइस पे क्लिक कर दिया मैंने, देखिए इरेज का ऑप्शन आ चुका है। इरेज बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा आफ्टर सम टाइम ये phone automatically black and white हो, सॉरी ब्लैक हो जाएगी आपके फ़ोन की स्क्रीन। जो भी देखिए रियलमी का ऑप्शन आ गया। अब ये ऑटो में इस फ़ोन की ज़रूरत ख़त्म हो गई, ठीक है, उस फ़ोन की ज़रूरत आपको ख़त्म हो चुकी है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि जब ये फ़ोन ऑन होगा तो ये जल्दी वाईफाई वाली जगह पे जाकर आगे नहीं बढ़ता है। तो हम एक कोड डालेंगे जिससे मिनटों में आ, मुश्किल से 10 सेकंड में आपके फ़ोन की एफआरपी वाली प्रॉब्लम या फिर ईमेल आईडी वाली प्रॉब्लम या फिर जो भी लॉक तोड़ने के बाद जो लॉक मांगता है फिर से वो प्रॉब्लम 10 सेकंड में कैसे सॉल्व करना है आगे वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो में जो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता था, जो बताना चाहता था, वो मैं आपको डिटेल में बता पाया होऊंगा। अगर फिर भी आपको फिर भी समझ में ना आया हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, मैं आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की पूरी कोशिश करूँगा। होपफुली मैं आपको डिटेल में समझा पाऊँगा और आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट दे पाऊँगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तभी वीडियो को लाइक करना, वरना डिसलाइक मार देना, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं आपसे नहीं कहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि अगर मेरे कंटेंट में दम होगा, अगर एक्चुअल मेरे वीडियोस ने आपकी हेल्प करी होगी तो आप सब्सक्राइब कर देंगे। अगर नहीं हेल्प करी तो बिल्कुल भी ये वीडियो डिज़र्व नहीं करता आपका एक सब्सक्राइब, ठीक है। मैं ये कभी नहीं कहूँगा कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके ऊपर टोटली डिपेंडेंट है कि आप इसको देखें और सही से जज करके बताएं कि क्या ये एक सब्सक्राइब एक लाइक डिज़र्व करता है। अगर ये डिज़र्व करता है तो आप दे सकते हैं, फिर भी मैं आपको फोर्स नहीं करूँगा कि आप सब्सक्राइब कीजिए ही कीजिए, लेकिन वीडियो पूरा देख के जाया कीजिए। वीडियो देखने से मेरा मतलब ये है कि वीडियो को देखा देखिए और सुनिए भी, ना कि केवल देखिए। हो सकता है कुछ पॉइंट्स हो जो कि मैंने बोल कर बताया हो, जो मैंने एक्सप्लेन ना कर पाया हूँ वीडियो में, डेमोस्ट्रेट ना कर पाया हूँ, आपको अच्छे से इसका डेमोस्ट्रेट ना कर पाया हूँ, बता नहीं पाया हूँ, तो इसलिए मैं आपको वॉइस के माध्यम से आपको बताता भी हूँ वीडियोज़ में कि आपको कोई दिक्कत ना आए। अब रियलमी का लोगो देखकर कुछ लोग घबरा जाते हैं कि आपका फ़ोन रियलमी के लोगो पे अटक गया है, एक मिनट हो चुका है। तो दोस्तों घबराया ना करिए, फ़ोन को ऑन होने में अप्रॉक्सीमेटली दो से ढाई मिनट, कभी-कभी तीन मिनट चार मिनट का टाइम भी लग जाता है। तो बिल्कुल भी घबराए नहीं, परेशान ना हो कि क्या हो गया, कुछ भी ऐसा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं, आपको बस वीडियो को ध्यान से देखिए। फाइनली फ़ोन आपका खुल चुका है। अभी हम आपको दिखाता हूँ एक चीज़।
तो यहाँ पर आप देखें कंटिन्यू का बटन है, ठीक है। ये लॉक अभी भी दिखा रहा है, ठीक है, लॉक का आइकॉन है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करूँगा, इसको चेक करूँगा सारे को और कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। कंटिन्यू बटन पे जैसे मैं क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए स्किप का कोई भी बटन नहीं है, ठीक है। अब आपको इसको कैसे चुटकियों में लॉक करना वो देखिए। ये देखिए आपको इमरजेंसी कॉल दिख रहा है ना, मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ ताकि आप एग्जैक्ट क्लियर हो जाओ। देखिए ये Realme C31, ठीक है। वाईफाई से फ़ोन को कनेक्ट कर देता हूँ, थोड़ा सा वेट करेंगे एंड यहाँ पे देखिए मोर मोर एंड इस तरीके का ऑप्शन आता है। अगर ये स्किप का ऑप्शन ना आए तो आपको कोड मैं एंटर करके दिखा दूंगा, लेकिन अगर आ जाता है, आपकी सेटअप पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप हो जाने दीजिए, वरना इमरजेंसी कॉल पे जाके स्टार हैज आठ सौ तेरह हैज डायल करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। देखिए आपका फ़ोन पूरी तरीके से खुल चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका फ़ोन पूरी तरीके से फंक्शनल है। सेटिंग में आप चले जाएंगे, अबाउट फ़ोन में जाएंगे, Realme C31 Android 13, ध्यान दीजिएगा एंड्रॉयड 13 पे बेस्ड है ये फ़ोन। तो उम्मीद है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Thanks, thanks for watching this video.